हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं ट्विंकल, स्वागत है मेरे किचन में। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूं Fish biriyani की रेसिपी। आज हम इसे बनाएंगे कुकर में। आज की रेसिपी में कई ट्रिक्स बताने वाले हूँ जिसकी वजह से आपका जो चावल है बिल्कुल भी नहीं टूटेंगे, पूरा खिला खिला ही बनेंगे। कई बैचलर है तो उनको ये रेसिपी बहुत ही फ़ायदेमंद होंगे। ये बनाना जितना ही आसान है, खाने में उतना ही टेस्टी लगती है। तो चलिए आज के मज़ेदार Cooker Fish biriyani recipe शुरू करते हैं। Fish biriyani बनाने के लिए सबसे पहले हमें Fish को फ्राई करना होगा। तो इसके लिए मैंने यहाँ पाँच Fish ले लिया है। अभी इसमें हम नमक डाल देंगे एक छोटे चम्मच, आधा छोटे चम्मच डाल देंगे हल्दी पाउडर, आधा छोटे चम्मच डाल देंगे इसमें कश्मीरी Red Chilli Powder. नमक, हल्दी और मिर्ची पाउडर को Fish के साथ अच्छे से लगा देंगे। ये देखिए हमारा Fish में अच्छे से नमक, हल्दी और मिर्ची पाउडर लग चुके हैं। अब चलते हैं इसे फ्राई करेंगे। तो यहाँ हमारा कढ़ाई काफ़ी गर्म है, तो अभी इसमें ऑयल डाल दीजिए। जब हमारा ऑयल अच्छे से गर्म होने लगे तो आप इसमें Fish डालें। तो इसे थोड़ा मैं फैला देती हूँ। ऑयल हमारा पूरा गर्म है, तो अभी अब फ्लेम को लो कर दीजिए। इसके बाद इसमें एक एक करके Fish डालिए। Fish को नीचे की ओर अच्छे से फ्राई होने देंगे। जब ये अच्छे से फ्राई हो जाए तो आप इसे धीरे धीरे करके पलट दीजिए। बहुत ही सावधानी से पलटनी है, नहीं तो हमारा जो Fish है वो एक दूसरे से लगे हुए हैं, टूट जाएंगे। Fish को हमें इस तरह से उलटते पुलटते हुए गोल्डन ब्राउन होने तक हमें इसे फ्राई कर लेनी है। Fish हमारा अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, तो इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। यहाँ मैंने सारे Fish को निकाल दिया है। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। तो यहाँ एक बाउल ले लिया है मैंने। अभी इसमें हम डालेंगे एक कप Basmati rice. तो आप कोशिश करिए कि इस तरह से लॉन्ग Basmati rice लेने की। तो अभी इसमें हम पानी डाल देंगे। इसे आप हाथों की मदद से अच्छे तरह रफ करके इसे तीन से चार बार के लिए धो लीजिए, जितना भी गंदगी है वो निकल जाएंगे। तो यहाँ मैंने चावल को अच्छे से धो लिया है। अभी इसमें हम पानी डाल देंगे चावल के ऊपर की ओर। इसे हम आधा घंटे के लिए सोख होने के लिए छोड़ देंगे। तब तक यहाँ मैं कुकर में मसाला पका लेती हूँ। तो यहाँ कुकर गर्म होने के लिए रखा है। अभी इसमें ऑयल डाल देंगे। ऑयल को हल्का सा स्प्रे कर देते हैं। जब ये हल्का सा गर्म हो जाए तो अभी इसमें हम डाल देंगे एक छोटी चम्मच Jeera, एक Tejpata, दो इलायची को मैंने तोड़ लिया था और कुछ काली मिर्च, सारे को इसमें डाल देंगे। थोड़ा सा ये पकने के बाद हम इसमें डाल देंगे तीन पतला स्लाइस इसमें कटा हुआ प्याज डाल देंगे। प्याज को अच्छे से ऑयल के साथ मिला देंगे पहले।
प्याज को हमें गोल्डन ब्राउन होने तक तो फ्राई कर लेनी है। जैसे हम biriyani के लिए प्याज को फ्राई करते हैं, उसी तरह हमें प्याज को फ्राई करना है। तो आप इसे बीच बीच में चलाते रहिए, नहीं तो ये नीचे से जल जाएंगे। प्याज हमारा गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं, तो अब इसमें वन टेबल स्पून डाल देंगे Ginger garlic paste. अच्छे से इसे मिला देंगे। इसे हम ज़्यादा नहीं पकाएंगे, बस एक से दो मिनट के लिए इसका जो कच्चा स्मेल जाने तक इस तरह से भून लेंगे। अदरक लहसुन थोड़ा सा भून चुके हैं, तो अभी इसमें हम डाल देंगे दो कटा हुआ हरी मिर्च और दो कटा हुआ हम डाल देंगे टमाटर। वन टीस्पून डाल देंगे red chilli powder, half teaspoon डाल देंगे धनिया पाउडर और टमाटर सॉफ्ट होने के लिए डाल देंगे थोड़ा सा नमक। सारी चीज़ों को अच्छे से मिला देंगे। स्टील का बर्तन है तो इसीलिए अदरक लहसुन डालने के बाद मसाला नीचे से चिपक रहा है। आपके पास नॉन स्टिक बर्तन है तो आप इसमें भी मसाला पका सकते हो। तो जब ये टमाटर हमारा सॉफ्ट हो जाएंगे तो मसाला हमारा नीचे से छूट जाएंगे। तो आप इस तरह से टमाटर को दबाते हुए मैश कर लीजिए। टमाटर जल्दी सॉफ्ट होने के लिए इसे हम थोड़ा सा कवर कर देते हैं ताकि ये जल्दी सॉफ्ट हो जाए। तो देखिए मैं इसे दो बार के लिए ढक दिया था, तो हमारा टमाटर जो है अच्छे से गल चुके हैं। तो आप इस तरह से टमाटर को मैश करते हुए थोड़ी देर के लिए पका लीजिए। मसाला हमारा अच्छे से पक चुके हैं, तो अभी इसमें हम डाल देंगे one and half teaspoon biryani masala और कटा हुआ धनिया पत्ता डाल देंगे। आधा डालेंगे, आधा हम बाद में डालेंगे। कटा हुआ डाल देंगे पुदीना पत्ता। इसे भी अच्छे से हम मिला देंगे। इसे एक मिनट के लिए इस तरह से पका लेंगे। मसाला हमारा एक मिनट के लिए पक चुका है, तो अभी इसमें हम ये चावल को डाल देंगे। अब चावल में पूरा पानी निकाल के इसमें डाल दीजिए। आप कोशिश करें कि चावल में पानी अच्छे से ड्रेन करके इसमें डालने की। तो अभी हम चावल को मसाला के साथ मिला देंगे। आप इसे धीरे धीरे ही इस तरह से मिलाइए, नहीं तो हमारा जो चावल है वो टूट सकते हैं। चावल में जितना भी मॉइस्चर है वो थोड़ा सूखने के बाद हम मसाले के साथ चावल को थोड़ी देर के लिए फ्राई करेंगे। चावल हमारा मसाले के साथ अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, तो अभी इसमें हम पानी डालेंगे। तो हम एक कप चावल लिए थे, इसके लिए हमें चाहिए डेढ़ कप पानी। जब हम नॉर्मल चावल पकाते हैं तो उसके लिए हम एक कप चावल के लिए दो कप पानी लेते हैं, क्योंकि हम इसमें चावल को आधा घंटे के लिए भिगोने के लिए रखा था। तो आपको इसमें एक कप चावल के लिए डेढ़ कप पानी लेनी है। आप ज़्यादा पानी डाल दिया तो इसमें चावल हमारा चिपचिपा हो जाएंगे। तो पानी डालने के बाद इसे अच्छे से मिला दीजिए। जब आप कुकर में biriyani पका रहे हो तो दोनों बात की ध्यान रखनी है। एक तो है पानी का मेजरमेंट सही लेनी है, दूसरा है फ्लेम भी हमारा सही रहनी चाहिए, तब जाके हमारा जो चावल है वो पूरा खिला खिला ही बनेंगे। तो अभी इसमें हम लास्ट में डाल देंगे ये कटा हुआ धनिया पत्ता।
और कटा हुआ पुदीना पत्ता भी डाल देंगे और आधा से कम नींबू को हम इसमें निचोड़ लेंगे। स्वाद के अनुसार आप इसमें डाल दीजिए नमक। तो मैं इसमें वन एंड हाफ टी स्पून नमक डाल रही हूँ। सारे चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद अभी इसमें हम डाल देंगे एक एक करके Fish को। अभी इसका कवर बंद करके इसे हाई फ्लेम में दो सीटी आने तक हम सीटी लगा देंगे। दो सीटी हमारा लग चुके हैं। तो इसे पूरा ठंडा होने के बाद आप इसका ढक्कन खोलिए। कुकर हमारा ठंडा हो चुके हैं तो आप इसका कवर खोलिए। कवर खोलने के बाद आप इसे पाँच मिनट के लिए छोड़ दीजिए। इसके बाद आप इसमें कलची का इस्तेमाल कीजिए, नहीं तो हमारा जो चावल है वो टूट जाएंगे। देखिए हमारा चावल पूरा परफेक्ट बने है, पूरा खिला खिला ही बने हैं। चावल भी हमारा अच्छे तरह पक चुके हैं। अब चलते हैं इसे सर्व करने के प्रोसेस में। आप इसे चिकन ग्रेवी के साथ खा सकते हो, Fish ग्रेवी के साथ खा सकते हो, नॉर्मल ग्रेवी के साथ भी इसे खा सकते हो। ये खाने में बहुत ही टेस्ट लगती है। आप इस तरह से ट्रिक्स के साथ बनाओगे तो हमारा जो चावल है पूरा खिला खिला ही बनेंगे। तो मैं इसे Fish ग्रेवी के साथ खाने वाली हूँ। इसके साथ हम कुछ सलाद भी ले लेंगे। तो ये हमारा biriyani अभी खाने के लिए रेडी है। आप ये biriyani के घर पर बनाए, खुद खाइए, सबको खिलाइए और आपका अनुभूति मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर आपको मेरी रेसिपी हमेशा की तरह अच्छा लगे तो मेरे वीडियो के नीचे लाइक के बटन पर क्लिक करिए। फिर एक नया रेसिपी के साथ मिलूंगी। तब तक के लिए आप आपके ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए। आप आपके कीमती टाइम मुझे देने के लिए थैंक यू.